So hello my dear family, कैसे हैं आप लोग। सो गाइज आज मैं बताने वाला हूं आप लोगों को community tab और poll के बारे में कि अगर आपके पास community tab और poll है तो आप उससे कितना ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हो। तो गाइज वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता देना चाहता हूं, इस बार जो मैं Qna ला रहा हूं वो आज का वीडियो का कमेंट बॉक्स से मैं आप लोग का क्वेश्चन पिक करूंगा। तो आज मैं आप लोग को बोल दे रहा हूं, आप लोग जो Qna में अगर आप लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो आज का जो कमेंट बॉक्स होगा उसमें आप लोग हैशटैग Qna देकर अपना क्वेश्चन डाल दीजिएगा। मैं इसी से इस बार का Qna का क्वेश्चन पिक करूंगा आज का वीडियो से, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन दे दी। अगर आप लोग का कुछ भी सवाल है मेरे से या फिर कुछ भी क्वेश्चन है, आप लोग का कुछ भी दिक्कत है, तो आप आज का कमेंट में अपना क्वेश्चन डाल दीजिएगा, मैं पिक करने का कोशिश करूंगा। तो चलिए वो तो मैंने बता दिया, अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज आज जो हम बताएंगे आप लोगों को community tab और poll के बारे में। अगर आपके पास community tab और poll है तो आप उससे कितना ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हो। सो गाइज देखिए, फर्स्ट में मैं बता देता हूँ community tab के बारे में। उससे तो आप लोग सभी जानते हो कि community tab से हम लोग अपना वीडियो को प्रमोट मार सकते हैं। हम लोग वीडियो का जो थंबनेल है वो लगा देते हैं पोस्ट में और लिंक को डाल देते हैं, तो उससे क्या होता है, हम लोग का वीडियो प्रमोट हो जाता है। लेकिन गाइज आप लोग को सही टाइम नहीं पता रहता, आप लोग तुरंत वीडियो अपलोड करते हो, उसके बाद तुरंत आप लोग community tab को पोस्ट कर देते हो, जिससे कि आप लोग का community tab में भी लाइक कम आते हैं और आपके वीडियो में भी उससे community tab के द्वारा व्यूअर्स नहीं जाते हैं। तो देखिए आपको करना क्या है, आप लोग community tab को पहले ही, जैसे देखिए आप लोग रिसेंटली वीडियो अपलोड कर दिए, उसके बाद आपको दो तीन घंटा रुक जाना है, उसके बाद आप वीडियो का जो रिसेंटली वीडियो आप अपलोड किए उस वीडियो को प्रमोट कीजिए community tab के द्वारा। लेकिन आप दो तीन घंटा बाद community tab में प्रमोट कीजिएगा, तुरंत अगर आप लोग कर देते हो ना तो ऑडियंस आपका वीडियो में जाएगा या फिर आपका community tab में जाएगा, या फिर कोई ऑडियंस अभी उस टाइम अगर फ्री नहीं है तो फिर आपका वीडियो भी नहीं देख पाएगा, ना आपका community tab देख पाएगा। इससे क्या होता है, आपका community tab में लाइक भी नहीं आते हैं और आपका वीडियो में तो जितना व्यूज़ आने का वो आएंगे, बट आपके जो community tab से आप जो प्रमोट मारे उससे एक भी व्यूज़ नहीं आएंगे। तो आपको करना क्या है, आपको अपना वीडियो अपलोड कर देना, उसके बाद आप दो तीन घंटा बाद community tab में अपना लिंक को देकर पोस्ट कीजिए। उसका बाद देखिए आपका अगर दूसरे दिन अगर सौ पाँच सौ ऐसे views आते हैं तो कुछ ना कुछ ज़रूर बढ़ेंगे। मैं भी वैसा ही करता हूँ, ठीक है। तो ये तो हो गया एक नंबर community tab मैंने बता दिया। अब मैं बताऊंगा एक दो फायदे poll के बारे में। देखिए poll तो सभी यूज़ करते हैं, आप लोग भी यूज़ करते होंगे अगर आप लोग के पास poll है तो। तो देखिए poll से क्या होता है, ऐसे तो हम लोग पब्लिक का वोट लेते हैं, जो भी हम लोग के यूट्यूब फैमिली है उन लोगों के साथ हम लोग कनेक्ट रहते हैं poll से, और आप लोग से हम लोग राय लेते हैं कि ये जैसे कुछ भी लिख दिया हमने, कि आपको क्या पसंद है, हाँ या ना, ऐसा कर दिया तो आप लोग poll में आप लोग अपना वोट देते हो, आप लोग को जो पसंद है वो हाँ करते हो या फिर नहीं करते हो। लेकिन देखिए आप लोग poll में तो आप लोग वोट देते ही हो, उससे क्या होगा, poll से एक फ़ायदे होते हैं कि आपको कभी-कभी अगर कंटेंट की बात करें ना तो आपके मन में बहुत ही ज़्यादा टॉपिक्स आ जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा कंटेंट आ जाते हैं कि आज कौन सा वीडियो छोड़ूं, मेरे पास तो दो तीन वीडियो है। तो इससे क्या होगा, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि आप कौन सा वीडियो छोड़ेंगे तो आप फिर कम जो poll आता है ना उसमें आप अपना कि कोई भी अगर आप तीन टॉपिक सोचे हो कि how to make a thumbnail, how to make a video editing मतलब कैसे करें वो, फिर how to make a कुछ भी, मतलब आप तीन गो poll ले लीजिए। उसमें आपका क्या होगा, आपको पब्लिक जो आपका पसंद करेंगे देखने वही वाला में सबसे ज़्यादा वोट आएगा। इससे क्या होगा, आपको कंटेंट समझ में आ जाएगा कि चलो मैं ये कंटेंट अगर देता हूँ तो जितने वोट आए हैं वो उतने तो व्यूज़ आ ही जाएंगे, अगर ज़्यादा नहीं आए तो उतने views ज़रूरी आएंगे। मैं भी ऐसा करता हूँ, इसलिए आप लोग को सजेशन दे रहा हूँ। अगर आपके पास poll है तो आप ऐसा कीजिए। poll से हम लोग का यही फ़ायदा होता है कि हम लोग अपने जो व्यूअर्स रहते हैं या फिर जो हम लोग के यूट्यूब फैमिली रहते हैं उससे हम लोग हमेशा कनेक्टिंग में रह सकते हैं, और, और जो हमारे व्यूअर्स जो भी चाहते हैं वो हम लोग poll के द्वारा पूछ सकते हैं। ऐसे तो हम लोग कॉल से तो उतना नहीं पब्लिक को पूछ सकते आपको क्या चाहिए, या फिर Q and A में भी उतना नहीं होता है जितना कि हम लोग का poll से हो जाता था। आप लोग poll कीजिए और उससे फ़ायदा उठाइए। आपको जो भी टॉपिक, टॉपिक आपका पब्लिक बोलेंगे वो वाला टॉपिक आप वीडियो बनाइए, फिर देखिए आपका वीडियो में कितना रीच जाएगा। so guys अगर आज का वीडियो आप लोग को कुछ भी समझ में आया है तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और गाइज मैं बताना चाहता हूँ, मेरा इंस्टाग्राम जो फैमिली है वो अब वन के होने वाला है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किए मेरा इंस्टाग्राम फैमिली को, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम फैमिली से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जाके जुड़ जाइए। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है KARTIK SEN 25, जाके प्लीज़ फॉलो कर लीजिए क्योंकि मेरा वन के होने वाला है। तो आप भी सपोर्ट कीजिए, जल्दी ही वन के मेरा हो जाएगा। और गाइज आप लोग को और एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अभी आप लोग का बहुत ही ज़्यादा कमेंट आता है कि भाई तुम अभी अर्निंग कर रहे हो कि नहीं, और तुम्हारा मोनेटाइजेशन इनेबल हुआ कि नहीं, या फिर तुम्हारा वॉच टाइम कितना है, मतलब सारा कुछ जितना भी आप लोग को जानना है। तो देखिए आप लोग को जानना हक बनता है क्योंकि आप लोग इसी यूट्यूब फैमिली के मेंबर हो। तो आप लोग को अगर जानना है तो मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा कि उसमें सब कुछ बता दूंगा, मेरे अभी कितने सब्सक्राइबर है और कितने views, views तो सब आप लोग देखते ही हो, कितने वॉच टाइम हो गए हैं, क्या क्या हो रहा है मेरे साथ, मतलब वॉच टाइम अब मोनेटाइजेशन मैं कब इनेबल करने वाला हूँ, सब कुछ मैं आप लोग को एकदम खुल के बता दूंगा। एक मेरा वीडियो आने वाला है उसमें भी। तो गाइस आज के लिए वीडियो इतना ही करते हैं, और आप लोग Q and A में अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो आज का कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना क्वेश्चन डाल दीजिएगा ताकि मैं आप लोग का क्वेश्चन को पिक कर सकूँ। तो चलिए गाइज आज के लिए तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।